राजस्थान में छात्र संघ चुनाव पर रोक हटाने को लेकर छात्र संगठन सड़क पर उतर आए हैं। छात्रों का कहना है कि भाजपा की ओर से चुनावी घोषणा पत्र में फिर से छात्र संघ चुनाव शुरू करने का वादा किया गया था, लेकिन अब तक भाजपा सरकार की ओर से इस पर ध्यान नहीं दिया गया है। यहां तक कि एबीवीपी खुद अब सरकार पर सवाल खड़े कर रही है। इसके साथ ही एनएसयूआई की ओर से भी चुनाव कराने की मांग की जा रही है। एनएसयूआई के राष्ट्रीय प्रवक्ता रमेश भाटी ने कहा कि पिछली बार हमारी कांग्रेस सरकार ने छात्र संघ चुनाव रद्द कर दिया था। इसका एनएसयूआई ने पूर्ण तरीके से विरोध किया था, लेकिन तब छात्र संघ चुनाव का आयोजन नहीं हो सका था। इस बार हम भाजपा सरकार से फिर से छात्र संघ चुनाव कराने की मांग करते हैं, क्योंकि पिछली बार भाजपा नेताओं ने भी छात्र संघ चुनाव के आयोजन का वादा किया था। इस समय अगर सरकार इस बार अपने चुनावी वादे से मुकरती है तो तमाम कार्यकर्ता सड़कों पर उतरकर आंदोलन करेंगे। इधर एबीवीपी के विभाग संयोजक भारत भूषण यादव ने कहा कि पिछली कांग्रेस सरकार ने तुगलकी फरमान निकालकर राजस्थान में छात्र संघ चुनाव बंद कर दिए थे। इसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में फिर से छात्र संघ चुनाव शुरू करने का वादा किया था, लेकिन चुनाव जीतने के बाद अब काम बीजेपी के नेता अपनी बातों से मुकर रहे हैं। ये सरासर गलत है। एबीवीपी इसका पूर्ण जोर विरोध करती है। ऐसे में अगर सरकार ने जल्द से जल्द छात्र संघ चुनाव करने का ऐलान नहीं किया तो परिषद की ओर से प्रदेश भर में सरकार के खिलाफ बड़ा आंदोलन किया जाएगा। बता दें कि छात्र संघ चुनाव को लेकर उप मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा के बयान को लेकर छात्र नेताओं में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। पिछले दिनों उन्होंने कहा था कि राजस्थान में छात्र संघ चुनाव भाजपा ने बंद नहीं करवाए थे, न ही हमारी सरकार ने छात्र संघ चुनाव पर रोक लगाई है, इसलिए इस मुद्दे पर मैं कुछ नहीं कहना चाहता। छात्र संघ चुनाव की मांग को लेकर राजस्थान विश्वविद्यालय में छात्रों ने प्रदर्शन किया है। इस दौरान पुलिस और छात्रों के बीच धक्का मुक्की भी हुई। इसके बाद पुलिस ने उन्हें खदेड़ दिया, लेकिन सवाल अब भी वहीं पर ही है कि क्या छात्र संघ चुनाव नहीं होंगे, और अगर ऐसा होता है तो फिर भाजपा के चुनावी घोषणा पत्र का क्या होगा। पत्रिका के लिए कृपाशंकर शर्मा की रिपोर्ट।